Welcome to edujosh. edujosh में आप सभी लोगों का स्वागत है। दोस्तों आज 15 अक्टूबर को SSC CHSL 2019-20 का जो एग्ज़ाम हुआ है उसके तीनों शिफ्ट के क्वेश्चंस हमारे पास आ चुके हैं। जीके जीएस और Current Affairs के जितने भी क्वेश्चंस पूछे गए हैं एक, दो और तीन, तीनों शिफ्ट के अंदर ये सारे क्वेश्चन 100% जेन्युइन और ऑथेंटिक हैं। आज थोड़ा लेट हुआ क्योंकि मैं बाहर था और इसकी वजह से आज लेट हुआ है, तो इस वीडियो को पूरा देखिएगा और वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर जरूर कीजिएगा। इस वीडियो का पीडीएफ फाइल हमारे एंड्रॉयड ऐप पर आपको मिल जाएगा, जहां से आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। जब आप ऐप खोलेंगे तो उसके अंदर में एक पीडीएफ का जो है वो टैब दिखेगा। उस टैब पर क्लिक करने के बाद आपको जाना है प्रीवियस ईयर, ठीक है, प्रीवियस ईयर पेपर में। वहाँ पर आपको ये वाला जो पीडीएफ है आज का, यानी CHSL का, तो वो डेली वहीं पर मिलता है। जो लोग चैनल से पहली बार जुड़ रहे हैं चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, साथ में बेल आइकन प्रेस करके इसे एक्टिवेट कर लें ताकि आने वाली हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। देखिए सबसे पहला जो प्रश्न है यहाँ पर, ये पहले शिफ्ट के कुछ क्वेश्चंस हम लोग देखेंगे, उसके बाद दूसरी शिफ्ट और फिर तीसरी शिफ्ट, ठीक है। पहले क्वेश्चन पूछा गया है जनवरी 2020 में वुमेन टेनिस रैंकिंग नंबर 1 खिलाड़ी जो है वो कौन है? तो देखिए ये खिलाड़ी एशले बार्टी, ठीक है। एशले बार्टी कहाँ की है? ऑस्ट्रेलिया की है, ठीक है, ये आपको याद रखना है। इसके बाद देखिए सुब्रतो कप फुटबॉल अंडर 14 के विजेता कौन है, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए सैदान सेकेंडरी स्कूल ऑफ जो मिजोरम, ये मिजोरम का स्कूल है और ये जीता था सुब्रतो कप फुटबॉल अंडर 14। इसके बाद है मौसमी संबंधी जो परिवर्तन है वो वायुमंडल की किस परत में होता है? तो ये होता है क्षोभ मंडल में। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है भेड़ बकरी को जो खुरपका और मुंहपका रोग होता है इससे बचाने के लिए जो वैक्सीन लगाई जाती है वो वैक्सीन कौन सी है? तो उस वैक्सीन का नाम है पीपीआर, ठीक है। इसके बाद देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन है तिब्बत में यात्री सामान ढोने के लिए किस पशु का उपयोग करते हैं? अभी भी किया जाता है, हालांकि ये क्वेश्चन इस तरह से पूछा जाना चाहिए करते थे, अभी भी किया जाता है इसलिए है पूछ दिया गया। तो देखिए याक होगा, ठीक है, याक का इस्तेमाल किया जाता है तिब्बत में यात्री जो है वो सामान ढोने के लिए याक का इस्तेमाल करते हैं। इसके बाद देखिए अगला क्वेश्चन यहाँ पर देखिए मौद्रिक नीति कौन संचालित करता है? बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, आरबीआई के द्वारा संचालित किया जाता है मौद्रिक नीति, ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया। इसके बाद क्वेश्चन है बलुई मिट्टी या रेतीली मिट्टी, इसमें कौन सा फसल जो है वो लगाया जाता है या उगाया जाता है? तो यहाँ पर देखिए ऑप्शन नहीं है, ये ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन है, इसमें आंसर क्या क्या होना चाहिए? गेहूं, चावल, बाजरा, तिलहन और कपास। ये जो फसल है ये बलुई मिट्टी यानी रेतीली मिट्टी में आप इसको उपजा सकते हैं। इसके बाद क्वेश्चन देखिए पूछा गया था, एक, एक क्वेश्चन यहाँ पर है, आ, सी, ये क्वेश्चन यहाँ पर जो है वो मिस्टेक है, इसमें टाइपिंग एरर है। शीशम, नीम जैसे वृक्ष किस प्रकार के वन में पाए जाते हैं? तो ये पाए जाते हैं आर्द्र पर्णपाती वन में।
नेक्स्ट यहाँ क्वेश्चन है, झारखंड विधानसभा के अध्यक्ष के बारे में पूछा गया है कि झारखंड के विधानसभा के अध्यक्ष जो है वो कौन है, तो रविंद्रनाथ महतो। इसी तरह आपको हर एक स्टेट के जो विधानसभा के अध्यक्ष हैं वो अब पूछा जा सकता है। तो आने वाली जो वीडियो हमारी होगी सीएम और जो गवर्नर की वीडियो हम देते हैं, जिसमें राज्यों की विधानसभा, लोकसभा की सीटें, राज्यसभा की सीटें और मुख्यमंत्री, राज्यपाल, उपराज्यपाल, डिप्टी चीफ मिनिस्टर जो होते हैं, चीफ मिनिस्टर, उन सब की वीडियो हम बताते हैं आपको एक ही वीडियो के अंदर। तो अब हम कोशिश करेंगे कि वहाँ की विधानसभा के जो अध्यक्ष हैं यानी जो स्पीकर हैं उसके बारे में भी आपको उस वीडियो में बता दिया जाए। अब यहाँ पर देखिए आईसीसी एक दिवसीय महिला क्रिकेटर ऑफ द ईयर 2019 किसे दिया गया, तो ये अवार्ड जो है वो एलिस पेरी को दिया गया। इसके बाद है सरोजनी नायडू कांग्रेस के किस अधिवेशन की अध्यक्ष थी, तो हमने आपको पहले बताया था कि जितने भी अधिवेशन है वो एक बार आप पढ़िए। 1925 के अधिवेशन में सरोजनी नायडू जो है वो कांग्रेस की अधिवेशन की अध्यक्ष थी। इकतालीसवां वो अधिवेशन था और वो कहाँ पर हुआ था, कानपुर में हुआ था। इसके बाद क्वेश्चन है जनवरी 2020 में एक दिवसीय क्रिकेट में कौन सी टीम टॉप पर थी, तो जनवरी 2020 के हिसाब से इंग्लैंड जो है वो नंबर वन पर थी। इसके बाद है रविन्द्रनाथ टैगोर शिक्षण संस्थान पूछा गया कि कहाँ पर है, तो देखिए इसमें जो नाम है वो विश्व भारती विश्वविद्यालय होना चाहिए, उनका जो शिक्षण संस्थान का नाम है। ये शांति निकेतन के नाम से भी यहाँ पे इसको जाना जाता है। पश्चिम बंगाल में ये इसकी स्थापना 1901 में रविन्द्रनाथ टैगोर ने की थी। नेक्स्ट यहाँ पर देखिए जीएसटी कौन सा संविधान संशोधन विधेयक है, तो जब विधेयक पूछेगा तो आंसर होगा 101, और अगर बिल पूछता है कि कौन सा संवैधानिक बिल है, संशोधन बिल है, तो फिर 122वां होगा वो, ठीक है। इसके बाद है स्वास्थ्य सखी योजना जो गोवा का है उससे रिलेटेड एक प्रश्न पूछा गया। तो देखिए स्वास्थ्य सखी योजना जो है ये इससे पहले एक और क्वेश्चन पूछा गया था गोवा का, और उसमें पाँच लाख रुपए तक का जो है वो लोन दिया जाता है, वो क्वेश्चन कल की शिफ्ट में पूछा गया था। ब्रेस्ट कैंसर स्क्रीनिंग पहल है ये एक स्वास्थ्य सखी योजना, जिसमें जो आंगनबाड़ी कार्यकर्ता हैं वो महिलाओं की जांच करेंगे कि उनको ब्रेस्ट कैंसर है या नहीं, उसकी स्क्रीनिंग करेंगे। तो ये स्क्रीनिंग के लिए एक पहल है स्वास्थ्य सखी योजना, ठीक है, गोवा के द्वारा ये शुरू किया गया। अगला यहाँ पर है एक बिट में कितने बाइट होते हैं, तो आठ बाइट होते हैं। एक बिट में आठ बाइट होते हैं, ये आपको याद रखना है, ये कंप्यूटर का क्वेश्चन है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 में बेस्ट मोशन पिक्चर ड्रामा के लिए जो है कौन सी मूवी, तो ये हो गया 1917 इस मूवी का नाम है। इसके बाद है गोल्डन ग्लोब अवार्ड 2019 में बेस्ट एक्टर जो है मोशन पिक्चर ड्रामा के लिए, तो जोकिन फोनिक्स। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है राष्ट्रपति किसे अपना त्यागपत्र देता है, तो उपराष्ट्रपति को देते हैं, ठीक है। इसके बाद है दीनबंधु की उपाधि गांधी जी ने किसे दी थी, तो आंसर हो जाएगा सी एफ एंड्रूज को दीनबंधु की दीनबंधु की उपाधि गांधी जी ने दी थी। उसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है दसकठिया संगीत जो है वो किस राज्य से संबंधित है, ठीक है। तो देखिए दसकठिया जो कि एक प्रकार का फोल्क है और ये कहाँ पर है? ओडिशा से संबंधित है। इसके बाद क्वेश्चन एक पूछा गया, हृदय से किडनी में रक्त को से संबंधित एक क्वेश्चन है। क्वेश्चन मुझे क्लियर नहीं लगा, तो अगर आप लोगों को याद है कि क्वेश्चन जो है वो किस तरह से है तो वो कमेंट जरूर कीजिएगा। तो ये सारे क्वेश्चन अभी हमने ऊपर जो देखा ये 1st shift के क्वेश्चन थे, ठीक है। लगभग 22 से 23 क्वेश्चन हमने यहाँ पर देखा। अब हम लोग देखते हैं जो 2nd shift के क्वेश्चन है, 17वीं लोकसभा में कितनी महिला उम्मीदवार थी, ठीक है, उम्मीदवार ने भाग लिया था, कुछ ऐसा क्वेश्चन अगर पूछा गया है तो यहाँ पर ऑप्शन जो है वो 724 होना चाहिए। टोटल कैंडिडेट जिन्होंने भाग लिया था लोकसभा चुनाव 2019 में, जो कि 17वीं लोकसभा का चुनाव था, इसमें 724 महिलाओं ने भाग लिया था, ठीक है। इसमें अगर जीत की बात पूछी जाए कि कितनों ने जीत हासिल की, तो 78 महिलाओं ने जीत हासिल की थी। इसके बाद क्वेश्चन है, पंचशील सिद्धांत जो है वो कब अस्तित्व में आया था, तो आंसर होगा 1954, ठीक है। ये भारत और चीन के बीच ये समझौता हुआ था, पंचशील समझौता। वेनसांग किसके समय भारत आया था, तो आंसर हो जाएगा हर्षवर्धन। नेक्स्ट क्वेश्चन यहाँ पर है जेपी नड्डा जो कि बीजेपी के अध्यक्ष हैं, तो जेपी नड्डा भारत के जो भाजपा के कौन से अध्यक्ष हैं, ये क्रम पूछा गया है, ठीक है। तो याद रखना है आपको, ये क्रम है 11वां। अब इस तरह से क्वेश्चन पूछा जा रहा है तो हर एक पार्टी के अध्यक्ष और उनका क्रम भी आपको याद रखना होगा। क्वेश्चन जो है वो थोड़ा सा अलग तरीके से अब पूछा जा रहा है, क्वेश्चन इस तरह से बिल्कुल भी नहीं पूछा जाना चाहिए था जिस तरह से पूछा जा रहा है, ठीक है। क्वेश्चन बहुत हैं, Current Affairs के क्वेश्चन की कमी नहीं है, डेली कम से कम 5 से 10 क्वेश्चन बन रहे हैं। तो हर बार आप लोगों को जो है वो इस तरह के क्वेश्चन देखने का अगर सामना करना पड़ रहा है तो ये जो है एजेंसी जो एग्ज़ाम ले रही है उसका ये जो जिस तरह से तरीका है क्वेश्चन पूछने का वो तरीका बिल्कुल भी अच्छा नहीं है। क्योंकि जेपी नड्डा भाजपा के अध्यक्ष हैं ये तक तो ठीक है कि भाजपा के अध्यक्ष कौन है, अब उनका क्रम कौन सा है ये कौन याद रख सकता है। इस तरह से अगर आप क्वेश्चन पूछेंगे तो कैंडिडेट को दिक्कत होगी आंसर करने में। 2019 साहित्य के नोबेल पुरस्कार किसे मिला, तो ये आंसर हो जाएगा पीटर हैंडके को। और यहीं पर पूछा गया है रसायन शास्त्र का भी नोबेल पुरस्कार किसे मिला 2019 के लिए ही, तो ये मिला है तीन व्यक्ति को, जिसमें एक अमेरिकी वैज्ञानिक हैं जॉन गुडइनफ, और दूसरे ब्रिटेन के वैज्ञानिक हैं स्टैनली विटिंगम, और जो तीसरे हैं वो जापान के हैं, इनका नाम है अकीरा योशिनो। इन तीनों को संयुक्त रूप से केमिस्ट्री के लिए जो है नोबेल पुरस्कार 2019 का दिया गया। इसके बाद पूछा गया सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश जो है वो क्षेत्रफल के अनुसार कौन है, तो लक्षद्वीप है। इसके बाद है काकोरी कांड में बिस्मिल के साथ कौन शामिल थे, तो देखिए हमने आपको कल भी बताया था काकोरी कांड में जो लोग शामिल थे उनका हमने पूरा नाम आपको बताया था, और आज ऑप्शन में वहां पर दिया गया था अशफाकुल्ला, ठीक है। तो बिस्मिल के साथ जो है वो अशफाकुल्ला शामिल थे। इसके बाद पूछा गया साइक्लोन के मध्य भाग को क्या कहते हैं, जो साइक्लोन या जो तूफान आता है उसके जो मध्य भाग है उसको क्या कहते हैं, उसको कहते हैं आई, या फिर उसी को नेत्र भी कहा जाता है, ठीक है।
इसके बाद है मिजोरम, यहाँ पर मिजोरम होगा। मिजोरम के बम्बू डांस को क्या कहा जाता है, किस और नाम से भी इसको जाना जाता है, तो वो नाम है चेरोकान, ठीक है, चेरोकान के नाम से हम लोग इसको जानते हैं। भारत में कुल कितने राष्ट्रीय उद्यान हैं, ये क्वेश्चन पूछा गया है। तो देखिए अभी तक टोटल जो है वो 101 राष्ट्रीय उद्यान यानी नेशनल पार्क हैं, ठीक है, ये क्वेश्चन पूछा गया था। इसके बाद जो क्वेश्चन है वो टी ट्वेंटी दो हज़ार बीस के हाईएस्ट स्ट्राइक रेट यानी 2020 के हिसाब से टी ट्वेंटी में जो हाईएस्ट स्ट्राइक रेट है वो किसका है। ऑप्शन दिया गया था विराट कोहली, रोहित शर्मा, क्रिस गेल, यहाँ पर जो है वो ऐसे होगा गेल, और ब्रैंडम मैकुलम, ठीक है। तो ये सारे क्वेश्चन है, ये कैंडिडेट ने इस तरह से ऑप्शन के साथ हमें भेजा है। यहाँ पर देखिए राइट आंसर होना चाहिए रोहित शर्मा, ठीक है, रोहित शर्मा यहाँ पर राइट आंसर होना चाहिए, या फिर विराट कोहली, दोनों में से कोई एक होना चाहिए। लेकिन ये 2020 की बात कही गई है तो इसमें जो स्ट्राइक रेट है वो रोहित शर्मा का ही होना चाहिए। भारत और श्रीलंका के बीच जल संधि कौन सी है, तो आंसर होगा पाक जल संधि। इसके बाद है राजीव गांधी खेल रत्न जो है वो सबसे पहले किसको दिया गया था, ये हमने आपको 2-3 दिन पहले की वीडियो जो एक इसी एनालिसिस की जो वीडियो आ रही है इसी में हमने आपको बताया था कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार जो सबसे पहले मिला था वो विश्वनाथन आनंद को मिला था। तो हमने बताया था कि चेस से संबंधित एक खिलाड़ी हैं, तो आपको वो कमेंट करना था कि किसको मिला था, तो आंसर देखिए विश्वनाथन आनंद होगा। प्रथम पंचवर्षीय योजना किस वर्ष शुरू हुई, तो आंसर हो जाएगा 1951। इसके बाद आरबीआई की स्थापना कब हुई थी ये पूछा गया है, तो 1935। और एरोप्लेन के आविष्कारक पूछा गया तो द राइट ब्रदर्स. इस क्वेश्चन पर थोड़ा सा मुझे डाउट है, आप लोग बताइएगा 40 नंबर क्वेश्चन जो है वो सेकंड शिफ्ट में पूछा गया है या नहीं, ठीक है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया था दलाई लामा भारत कब आए थे, उन्नीस सौ उनसठ में भारत में दलाई लामा ने प्रवेश किया। विधानसभा किसके द्वारा भंग की जा सकती है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। विधानसभा को राज्यपाल के द्वारा ही भंग किया जा सकता है, लेकिन ध्यान रहे कि ये मुख्यमंत्री की अनुशंसा पर होता है। अगर मुख्यमंत्री कहते हैं राज्यपाल को कि विधानसभा को भंग किया जाए तो राज्यपाल जो है उसको भंग कर सकते हैं। एक क्वेश्चन कंप्यूटर का पूछा गया था फास्टेस्ट मेमोरी को लेकर, तो ये ऑप्शन बेस्ड क्वेश्चन है, अगर आप ऑप्शन हमें नहीं बताएंगे तो इस क्वेश्चन का आंसर बताना बहुत मुश्किल है। विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा पूछा गया कौन सा है, तो सुंदरवन डेल्टा जो है विश्व का सबसे बड़ा डेल्टा है। इसके बाद क्वेश्चन पूछा गया है महमूद गजनवी ने इंडिया पर यानी भारत पर कितनी बार आक्रमण किया है, तो टोटल उसने 17 बार आक्रमण किया था। उसके बाद क्वेश्चन है एक सींग वाला गेंडा किस राज्य में पाया जाता है, तो ये जो है ज़्यादातर असम के अंदर पाया जाता है। इसके बाद जो है अनुच्छेद 74 यानी आर्टिकल जो है वो चौहत्तर, सेवेंटी फोर आर्टिकल से क्वेश्चंस पूछा गया था। तो देखिए आर्टिकल 74 में ये बताया गया है कि एक मंत्री परिषद होगा जिसके शीर्ष जो है वो प्रधानमंत्री होंगे उसके शीर्ष पर, और उसकी जिसकी सहायता एवं सुझाव के आधार पर राष्ट्रपति अपने कार्य संपन्न करेगा, ठीक है। तो ये एक क्वेश्चन हो गया। इसके बाद है सबसे ज़्यादा गोल करने वाले खिलाड़ी, तो देखिए यहाँ पर जो है क्वेश्चन सबसे ज़्यादा जो फुटबॉल के गोल करने वाले खिलाड़ी के बारे में पूछा गया है। तो देखिए क्रिस्टन क्रिस्टिन सिंक्लेयर हैं, ये महिला खिलाड़ी है। अगर सवाल में पूछा गया कि सबसे ज़्यादा गोल करने वाले महिला खिलाड़ी, तो फिर आंसर होगा क्रिस्टिन सिंक्लेयर। इन्होंने लगभग एक सौ पचासी गोल किए हुए हैं। और अली डेई, अगर पुरुष की बात पूछें तो इनका नाम होगा अली डेई, जो लगभग इन्होंने एक सौ नौ के आसपास जो इन्होंने गोल किए हुए हैं, ठीक है। इसके बाद अगर भारत में बात आती है कि भारतीय खिलाड़ी जिसने सबसे ज़्यादा गोल किया है, तो फिर आंसर होगा सुनील छेत्री, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन हम लोग देखते हैं। अगला क्वेश्चन है, सबसे ज़्यादा ओडीआई क्रिकेट में औसत जो है वो किसका है? तो ये क्वेश्चन क्लियर नहीं है, अगर ये ऑप्शन बेस्ड है, ऑप्शन बेस्ड होना चाहिए इस क्वेश्चन को, और ऑप्शन हमारे पास आना चाहिए। इस क्वेश्चन को भी आप लोग बताइए क्या क्वेश्चन पूछा गया था। विश्व पर्यावरण दिवस कब मनाया जाता है? ये क्वेश्चन 3rd shift में पूछा गया है। तो 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है, ठीक है। यहाँ पर जो है 5 जून को विश्व पर्यावरण दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन है, भारत का पहला मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज साइट किस पार्क को कहा जाता है? तो ये कंचनजंगा है, नेशनल पार्क है, जिसको मिक्स्ड के रूप में भी जानते हैं हम लोग, mixed world, mixed world heritage. अच्छा, यहाँ पर जो एक क्वेश्चन हमने देखा था 40 नंबर, एरोप्लेन के आविष्कारक, ठीक है। तो ये ध्यान ये रखना है कि ये 40 नंबर जो क्वेश्चन है, ये आ, मेरे समझ से ये जो क्वेश्चन है ना, ये 3rd shift में पूछा गया है, ठीक है, 2nd shift में नहीं, ये 3rd shift में क्वेश्चन पूछा गया है। ये आरबीआई की स्थापना भी जो है वो 3rd shift में ही शायद पूछी गई है। तो यहाँ पर आप लोग देख लीजिएगा कि कौन सा क्वेश्चन है, आ, ये क्वेश्चन पूछा गया है या नहीं। अगला जो यहाँ पर क्वेश्चन पूछा गया था वो है भारत का पहला वर्ल्ड हेरिटेज, जो मिक्स्ड वर्ल्ड हेरिटेज है वो किस पार्क को कहा जाता है? कंचनजंगा हो गया। इसके बाद है चेरापूंजी। चेरापूंजी में 1250 सेंटीमीटर बारिश होने का जो कारण है वो पूछा गया है। तो ये 3rd shift का ही क्वेश्चन है और इसमें जो है इसका कारण है ऊंची पहाड़ियों की वजह से यहाँ पर भारी बारिश होती है। इसके बाद है 29 अगस्त को खेल दिवस किसकी याद में मनाया जाता है? कई बार हमने आपको बताया कि जो स्पोर्ट्स डे मनाया जाता है वो मेजर ध्यानचंद के याद में मनाया जाता है, ठीक है। 29 अगस्त को खेल दिवस मनाया जाता है मेजर ध्यानचंद की याद में। अब हम लोग बढ़ते हैं अगले क्वेश्चन की तरफ, जो है W T A Hobart International Trophy किस भारतीय महिला टेनिस खिलाड़ी ने जीता है? तो आंसर होगा सानिया मिर्जा। और अगर इसके पार्टनर का नाम पूछता है कि किस भारतीय, जैसे किस भारतीय महिला, किसी भारतीय महिला ने, टेनिस खिलाड़ी ने किसके साथ जीता है, तो आंसर हो जाएगा उसका पार्टनर का नाम है नादिया किचनॉक, ठीक है। ये याद होना चाहिए, इसका पार्टनर का नाम हो सकता है अगले शिफ्ट में ये क्वेश्चन पूछ दिया जाए आपसे। तो टोटल यहाँ पर हमने लगभग तिरपन से चौवन क्वेश्चंस देखे हैं, जो फर्स्ट, सेकंड और 3rd shift में तीनों मिला करके ये सारे क्वेश्चन जो है वो पूछे गए थे आज 15 अक्टूबर के एग्जाम में SSC CHSL में। अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा इस वीडियो को शेयर कीजिएगा। Thank you so much, आप सभी लोगों का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।